अज पहली बात मैं ऐसी बात बताना चाहता हूं जिसके बाद बड़े-बड़े विरोधी जो दिन रात हमारा विरोध करने में ही अपनी उर्जा खपाते हैं वो मेरा ये भाषन सुनने के बात तूट पढ़ने वाले हैं मुझे पता है लेकिन मुझे लगता है मुझे बताना चाहिए मेरे जो साथी जो मेरे परिवार जन है जो जुग्गी जोपड़ी में जिन्दगी जीते थे जिनके पास पक्की छत नहीं थी ऐसे तीन करोड परिवारों को इस कारकाल में एक ही योजना से लगपती बनने का अवसर बिल गया है इस देश में मोटा मोटा अंदाज करें तो 25-30 करोड परिवार है मोटा मोटा अंदाज करें उसमें से इतने छोटे से कारकाल में तीन करोड गरीब परिवार लख्षपती बनना यह अपने आप में बहुत बड़ी बाद अब आप कहेंगे मोटी इतना बड़ा क्लेम कर रहें कैसे कर रहें प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट देश में जो करीब करीब तीन करोड घर बने हैं आप उनकी किम्मत का अंदाज लगा दीजिए यह लोग अब लख्षपती हैं तीन करोड पक्के घर बना कर हमने गरीब परिवारों का सबसे बड़ा सपना पुरा किया है साथियों मुझे वो दीन भी याद आते हैं जब तमाम प्रयासों के बावजूत उत्तर प्रदेश घरों के निर्मान में आगे नहीं बढ़ रहा था आज लखनो मैं ही और जब मैं आज लखनो मैं हूँ तो मुझे लगता है ज़र अविस्तार से ये बात बतानी चाहिए बतानी चाहिए ना आप तयार है हमारी अर्बन प्लानिंग कैसे राजनिती का शिकार हो जाती है ये समझने के लिए भी यूपी के लोगों को ये जानना बहुत जरूरी है साथियों गरीबों के लिए घर बनाने का पैसा केंदर सरकार दे रही थी बावजुद इसके दो हजार सत्रा से पहले योगी जी के आने से पहले की बात कर रहा हूँ 2017 से पहले यूपी में जो सरकार थी वो गरीबों के लिए घर बनवाना ही नहीं चाहती थी गरीबों के लिए घर बनवाओ इसके लिए हमें पहले जो यहाँ सरकार में थे उनसे मिन्नते करनी पड़ती थी 2017 से पहले पी-एम आवाश योजना के तहट यूपी के लिए अठारा हजार गरों की स्विकृति दी गई थी अठारा हजार लेकिन जो सरकार यहाँ थी उसने गरीबों को पी-एम आवाश योजना के तहट अठारा गर्भी बना कर नहीं दिये अठारा हजार गरों की स्विकृति और अठारा गर्भी न बने मेरे उत्तर पुदेश के भाईयों बहनों इस चीज़ें आपको सोचनी चाहिए अब कल्पना कर सकते हैं अठारा हजार गरों की मंजूरी थी लेकिन उन लोगों ने गरीब के लिए अठारा गर्भी नहीं बढ़ाए पैसा था गरों की स्विकृति थी लेकिन तब जो यूपी को चला रहे थे वो इसमें लगातार अढंगा डाद है थे उनका ये कृत्य यूपी के लोग यूपी के गरीब कभी नहीं भूल सकते साथियों मुझे संतुष्टी है कि योगी जी की सरकार आने के बाद यूपी में शहरी गरीबों को नव लाग घर बना कर दिये गए है शहर में रहने वाले हमारे गरीब भाई बहनों के लिए अब यूपी में चवदा लाग घर निर्माण के अलग अलग चन्रों में है अब घर में बिजली पानी गैस सौचाले ऐसी सुविधाय भी मिल रही है तो गरह प्रवेश भी पुरी खुशी के साथ आन बान के साथ हो रहा है लेटेश अपडेट्स और ताजातरीम ख़बरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए